हलो बचो क्या हाल चाल बड़ियां एकदम तो क्लास 12 फिजिक्स का आज हम एक नया चाप्टेल स्टार्ट करने जा रहे हैं रे आप्टिक्स एक्साइटेड हो तो रे आप्टिक्स की खुबसूरत सी जर्नी आज हम शिरू करेंगे और यहां से करीब 20 वीडियो इसके हमें करने पड़ेंगे एक लेंदी टॉपिक है रे आप्टिक्स और हम चाहते हैं कि जितना भी कंटेंट इसका कोटा में पढ़ाया जा रहा है किसी भी अच्छी कोची में पढ़ाया जा रहा है वो हम सारा का सारा आपको डिलेबर करें इसलिए थोड़े ज्यादा वीडियो बनाने पड़ेंगे पर टेंशन मतलो क्योंकि रे आप्टिक्स बहुत ही असान टॉपिक है इसके कोश्चन जो जही में या नीट में आते हैं वो गिप्टेड कोश्चन होते हैं इनको छोड़ना नहीं है स्कोरिंग पार्ट है अब ऐसा इसलिए कह सकते हो क्योंकि इसमें जो कॉंसेप्ट है व www.kzixwalaalagpande.com एक दो दिन में assignments वहाँ अप्लोड हो जाएंगे और खुब्डे सारा प्रैक्टिस कर लेना और बढ़ियां से रिविजन भी कर लेना ठीक है अब यह जो रे आप्टिक्स है इसमें पहले हम पढ़ेंगे reflection वाला पार्ट फिर हम पढ़ेंगे reflection वाला पार्ट वाला बहुत बाती हो गई copy pen निकालो नोर्स बनाना शुरू करो और चुहे कमार के खाना बंद करो तो चलिए भाई हैडिक लगाते हैं रे आप्टिक्स वाव सर नया topic रे आप्टिक्स तो बच्चों यह आप्टिक्स क्या होता है पहले यह बताओ optics क्या होता है optics is study of light light के बारे में जब हम अध्यान करेंगे तो उसको हम optics कहते हैं वो ब्रांच science की जो light से deal करे उसको हम optics बोलते हैं अच्छा light क्या होता है लाही it's a roshni that form of energy एना ऐसे सुछते हो न लाइट बच्चों एक electromagnetic wave होती है जैसे gamma rays, x rays, uv rays वैसे ही light भी एक electromagnetic wave है बस ऐसी wave है जिसकी वज़ा से हमें अगल बगल के object दिखाई पड़ते हैं light ना हो तो हमें चीज़ें दिखे ना, इस कमरे की सारी light off कर दूँ फिर मैं वीडियो बना लूँ कुछ नहीं दिखेगा ना, तो light ही है जिसकी वज़े से हमें चीज़ें दिख पाती है so light क्या है, it is that part of electromagnetic spectrum electromagnetic spectrum, electromagnetic spectrum में सारी electromagnetic wave होती है तो उसमें से एक electromagnetic wave light भी है which help us to see various objects light ना हो तो भाईया कुछ दिखाई ना पड़े it is that part of electromagnetic spectrum which help us to see various objects electromagnetic spectrum क्या है जड़ा देखनो सबसे पहले कौन सी rays होती है हमारे पास सबसे पहले होती है gamma rays gamma के पास कौन सी होती है x rays, x rays के बाद कौन सी होती है uv rays, uv rays के बाद क्या आता है with gear, यही तो light है ना with gear, इसके बाद कौन सी होती है infrared rays, इसके बाद कौन सी होती है microwave और उसके बाद radio waves यह होता है हमारा electromagnetic spectrum जब आप इस end से इस end को जाओगे तो wavelength आपकी increase करेगे आपकी नहीं, in waves की wavelength increase करेगी यह ऐसे बोलो की frequency of wave decrease करेगी ऐसे जाने पर wavelength बढ़ती जाती है यह हमें दिखाई नहीं पढ़ती है दिखाई नहीं पढ़ती है दिखाई नहीं पढ़ती है सर्फ यह दिखाई पढ़ती है यह जो region है यही सिर्फ हमें दिखाई पड़ता है और इसी को हम बोलते हैं लाइट जो विजिबल रीजन है इलेक्ट्रो मैगनेटिक स्पेक्ट्रम का उसी को हम लाइट बोलते हैं इनकी वेवलेंद किये कि अगर आप देखो तो 3800 एंड़ स्ट्रॉंग से लेके 7600 एंड़ स्ट्रॉंग तक जलेगा कई किताब में 4000-8000 लिखा होता है कई में 4000-7800 लिखा होता है तो अगर आपको मोटा मोटा हाग रखना है तो 4000 एंड़ स्ट्रॉंग से 8000 एंड़ स्ट्रॉंग के बीच में फॉल करने वाली इलेक्ट्रो मैगनेटिक वेव को ही हम लाइट कहते हैं अब आप से कोई आप से बूचे लाइट क्या होता है तो यह ने की बच्पन वेले डिफनेशन लाइट is that form of energy ना लाइटिक एलेक्ट्रो मैगनेटिक वेव है क्या है एलेक्ट्रो मैगनेटिक वेव है जिसकी वेवलेफ 4000 एंड्स्ट्रॉंग से 8000 एंड्स्ट्रॉंग के बीच में या 3800 से 7600 के बीच में हां इन वेव की वज़ा से ही हम डिफरेंट आपजेक्स अपने अगल बगल देख पाते हैं तो लाइट क्या है इस एड़ फार्म आफ एलेक्ट्रो मैगनेटिक स्पेक्ट्रॉंग वेवलेफ जिनकी वेवलेफ जिनकी वेवलेफ चार अजार से 8000 के बीच में है और जिनकी गालन किताब में देखा होका Ray optics, Wave optics तो चरहां बात करते हैं कि Ray optics, Ray optics क्या है, फिर आते है Ray optics तो पहले आज introduction तो हो, परीचय तो हो, आपका note करें, परीचय मैंने की है मेइनत, मिटा रहे हैं इसको, मिटा रहे हैं, साइद ने तो मेरी आखें कोल दी आज, Light electromagnetic wave जार जारे जा चल पॉस करके नोट कर लिया करो बाकि जो लोग चाहें हो हमारी वेबसाइट वेबसाइट का प्रमोशन www.physics.com पर जाकर इस लिक्चर के PDF नोट डाउनलोड कर सकते हैं अब यह जो optics है यह दो पार्ट में डिवाइड़ है optics मतलब study of light यह दो पार्ट में डिवाइड़ है किताब में भी आपने देखा होगा एक हमारा है और एक हमारा है एक हमारा है रे optics इसका original आगर देखो तो उसको geometrical optics कहते हैं चीक है किसी भी अच्छी किताब में देखो तो इसको geometrical optics किता है अब यहां कोचिंग में पढ़ाते हैं हम लोग तो geometrical optics उसी को रे optics के नाम से किताब में डाला जाता है और एक होता है हमारा wave optics तो सब डिफरेंस क्या है दोनों में यहां reflection पढ़ेंगे reflection पढ़ेंगे वहां और भी reflection reflection पढ़ना है कही लोग ऐसे कर लेते हैं कि इधा reflection, reflection, diffraction, diffraction, interference नहीं actual difference क्या है कि यहां जिन object से deal करोगे उनकी size light की wavelength से काफी बड़ी होगी dimensions of objects, objects मतलब mirror, mirror से deal करना है different mirror से, lenses से, prism से, telescope, periscope, horoscope, telescope इन सब चीज़ों से deal करना है आपको dimensions of objects are much bigger, bigger नहीं, are much bigger than wavelength of light wavelength of light देखे ना कितनी छोटी सी है 4000 angstrom, angstrom क्या होता है 10 की पार-10 meter और जब आप wave optics से deal करोगे तब आप उन चीज़ों से deal करोगे जिनका dimensions light की wavelength के आसपास होता है यहां आपको मिलेगा यंग्स double slit experiment वहाँ एक slit होगा एक slit होगा और उस चेद की जो size होगी, उस hole की जो size होगी, उस slit की जो size होगी वह light के wavelength के आसपास होगी यहां आपको diffraction में मिलेगा एक अपरचर तो अपरचर की size होगी वह light के wavelength के पास होगी तो क्या difference है यहां पे dimension of objects यहां जैसे slit वगेरा मिलेंगे slit holes etc are comparable to wavelength of light ठीक ऐसा है थोड़ा बहुत feel और feel और feel दिल है यहां जो phenomena's होते हैं वो आप देख चुके हो वो हमें दिखाई पड़ते हैं गल बगल, naked eye से reflection का phenomena, reflection का phenomena इस अब naked eye से दिखाई पड़ जाता है, normal reflection हो रहा है ठीक है अपनी image दिख रही, reflection हो रहा है light की bending हो रही है, यह पूल की height कम दिख रही है बगेरा बगेरा, different phenomena's यह जो phenomena's हो रहे हैं यह आपको naked eye से दिखाई नहीं पड़ेंगे, यह quantum level की phenomena's होंगे यहां पे, like interference आप पड़ोगे और दिमाग घुम जाएगा, interference जब आएगा, diffraction क्यों घुम जाएगा, tough नहीं है, खतरनाफ logic हैं के अंदर, diffraction आप पड़ोगे polarization, तो यहां कुछ ऐसे phenomena's होंगे, जो आपको naked eye से जल्दी असानी से दिखाई नहीं पड़ेंगे, quantum level की experiment, बहुत छोटे world की experiment, तो कि देख रह बड़े चीज़ें होगी, दिखाई पड़ेगा, day to day life के phenomena's होगे, ये day to day life के phenomena's है तो, होते तो रहते हैं, अब हमको feel नहीं होते हैं, clear है, मतलब उतने discovered phenomena's नहीं है, जो आपने सुन रखे हो, class 9-10 में, वो सब आपने सुन रखे हैं, शुरू करें, किसी चीज की spelling गलत हो, तो मैं तहे दिल से आपसे माफी मांगता हूँ, अब हम शुरू करते हैं, geometrical optics, या formally known as ray optics, उर्फ ray optics, नोट कर लिया इसको, मिटा रहे हैं, पॉस करके नोट कर लो, बहुत रहे हैं, अरे देखा, जो तुमको, ये दिल को, क्या हुआ है, मेरी धड़कनों पे, ये छाया, क्या निशाया, मला आ रहा है, निया topic, ray optics, पहले बात करते हैं, what is a ray, ray क्या होती, optics समझे है, study of light, ray क्या है, बच्चों जो light होती है, light always travels in straight line, हमेशा सीधी line में चलती है, light क्या, जित्ती भी electromagnetic wave देखी थी, gamma ray, x ray, uv ray, vip gear, infrared, microwave, radio wave, सब की सब straight line में ही चलती है, all travel in straight line, अब ये जो straight line है, ये जो light का path है, light का जो ये रास्ता है, इसी रास्ते को हम ray बोलते हैं, the path of light, the path of light, is called ray, path of light is called ray, and bundle of rays, bundle of rays, is called beam, ठीक है, जब सुन रखा होगा ना, इंडेंज में भी आपने, कि light का जो रास्ता है, उसको हम एक line से दिखाते हैं, उसको हम ray बोलते हैं, arrow उस तरफ बनाते हैं, जिस तरफ light जा रहा है, जिस तरफ light प्रोसीड कर रहा है, उस तरफ arrow बनाते हैं, वो ray हो गया, और बहुत दे सारी rays, एक साथ है, ray ऐसे होती है, light अगर ऐसे जा दिखाते हैं, बहुत दे सारी rays अगर एक करफ हैं, तब इनको हम बोलते हैं B, इनको बोलते हैं B, तो शुरू करें ray optics, अब हम ray समझ में आ गया, path of light, optics, study of light, तो स्टार्ट कर रहे हैं सबसे पहले हम reflection के फिन plane mirror, plane mirror, note कर लिया, मिटा रहे हैं, okay, अब यार reflection तुम्हें आता होगा है, बहुत ऐसा नहीं की detail में चलेंगे, regular surface क्या होता है, regular surface क्या होता है, यहां पर थोड़ा सा अब हम तेजी दिखाएंगे, okay, आप 9-10 से, क्लबर की 8-10 से reflection क्या होता है, तो reflection क्या होता है, यहां पर हम एक plastic surface दे लेते हैं, यहां पर एक stress क्या क्या होता है, यहां से एक incident rake इन पर एक बनाते हैं, पर यहां पर क्या बनाते हो? क्या बनाते हो नौर्मल क्या कुक्ता हैiss Bevirt be perpendicular at the Point of incidence जहां पर शर्फेस के पर्पेंटीकुलको नौर्मल जायेगी इसको कूछ सब पता इसको भोलते हैं यंकु पूलते हैं इसको बोलते हैं इसको बोलते हैं प्लें मिरर के लिए, always, यह जो laws of reflection हैं, यह मत सोचना कि यह plane mirror पे लगेंगे, यह spherical mirror पे लगेंगे, दुनिया में कहीं भी reflection होगा, तो यह laws valid होगे, very very important point, अब यह समझ लग रहा है, दुनिया में कहीं भी reflection होगा, तो यह laws hold करेंगे, दूसरा law लिखेंगे, the incident ray, the incident ray, normal, reflected ray, lie in the same plane at the point of incidence, यह सम्झा आपको class 9-10 में पढ़ाया रहा है, चलो इसको सम्झा देते हैं, यह point कहीं लोग को नहीं पता होता है, 11 पहुच जाते हैं, पहुच जाते हैं, the incident ray, the reflected ray and normal, lie in the same plane, कौन से plane में, इस plane में, इस plane में, इस plane में लाइ कर रहे हैं, तीनो की तीनो, यह भी, यह भी, इस plane में है, इस plane में नहीं, lie in the same plane, इस plane में है, incident ray, reflected, और normal, तीनो ध्यान से देखो, यह वाले प्लें में हैं, यह वाइबॉर्ड का जो प्लें इस प्लें में, कब ऑलवेस। दुनिया में बेरिफ्लेक्शन होगा, तो यह वोल्ड झाले जाने नौर्मल व मगानि के एक कहांणी और समस्था मानलो कभी स्फेरिकल सर्फेस मने लिया था प्लेनARफिस में तो नौर्मल समझ गया सर्फेस के पर्बिट भीन रग्री से खीश देग хороший और यहां मालो मैं इसको अंदर से पॉलिष पहुब यह मालो अंदर से पॉलिश कर दीए, एँ छी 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 तोड़ा चाथ है, अंदर से मैंने पॉलिश कर दीए, अब मालो यहाँ पर नेक रहे हैं, यह हमारी इंसिडेंट रहे, अब जब स्फेरिकल सफेस मिलेगा ना, तो इसका नॉर्मल गहां से पास करता है, कही लोगों में तो normal ऐसा बनाना कि वो surface को काटता हुआ, center को काटता हुआ जाए, यह हो गया angle of incidence और यहां से आप इतने ही बराबर का खीच दो, इतने ही बराबर का खीच दो, angle of reflection. clear है, normal should pass through, normal should pass through, should pass through center of sphere, ठीक है, जो स्पेरिकल कर्व सर्फिसेज में, स्पेरिकल सर्फिसेज में ध्यान रखना, कि normal, center से पास करें, बाकी इनमें तो असान है कीच दिया, बस perpendicular, जो circle का, जो normal होता है, हो हमेशा circle के center से पास करता है, हमेशा, note कर लिया, clear है, angle of vision is equal to angle of reflection, clear है, एक case और सुनलो, बढ़ा ही, यहाँ पर पढ़िया case बनता है, जिसको हम बोलते है, normal incidence, इस अब चीदें पढ़ी हुई है ना, इंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटें angle of incidence, angle of reflection, दोनों बराबर तो हमेशा ही होते हैं, और दोनों 0 के बराबर होते हैं, बराबर तो दोनों हमेशा ही होते हैं, और दोनों 0 के बराबर होते हैं, जैसे मानलो, यह कोई मेरे पास plane surface है, यह ray of light मैं ऐसे लेके आ रहा हूँ, कईसे, ऐसे, perpendicular to surface, ऐसे लेके आ रहा है, अब नूर्मल भी हे अंगी को समझ में आ रहा है कि भाग रहे हमें इंसिडेट रे इससर्थ के एंसिडे। यह अब अब यहिं इसे मार यही पहर नॉर्मल भी यही इस भी यही तो एंगिल ऑफ इंसिदेंस जीरो अब एंगिल ऑफ इंसिदेंस जीरो तो एंगिल ऑफ रिफ्लेक्शन भी जीरो नहीं समझ में आया जैसे मालो यह मेरे पास सर्फेस है लाइट नेसको ऐसे मार दिया कितने डिग्री पे टैंकि डिग्री पे तब भया यही तो बनेगा अब normal और incident पेकि बीच में angle कितना है जी रो अंगिल ऑफ इस्टेंस जी रो तो अंगिल ऑफ reflection भी जी रो अंगिल ऑफ reflection 0 मतलब light जैसे गई है वह सही वापस है तक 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 पहिंग अगर normal नॉर्मल इंसिटेंस का केस हो लाइट अगर पर्पेंडिकुलर जाके मालेगी तो टक से वाफस नहीं समझे। नॉर्मल मारी पर्पेंडिकुलर मारी नॉर्मल बना बीच में अंगल 0 तो अंगल ऑफ रिफ्लेक्शन भी 0 एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन 0 का कोगा जब लाइट इसी पे लॉट है यह रिफ्लेक्टेट अरे भी हो गई नॉर्मल के साथ एंगल 0 तो टक टक बनाना सीख लो बहुत इंपॉर्टेंट है बहुत इंपॉर्टेंट है किसके लिए रे डायराम के लिए इस पूरे खेल में प्लेइन मिरर पर आते हैं इमेज फॉर्मेशन बाई प्लेइन मिरर नोट कर लिया चलिए अभी रफ्तार पकड़ेंगे दिमेदेंगे सवाल आएंगे आज तो पहला लेक्षे ना तो इंट्रोडक्शन को दें आपको पड़ा हो अभी रफ्तार पकड़ेंगे सवाल कराने स्कार्ट कर देंगे तो इमेज फॉर्मेशन भाई प्लेमिरर आपको फील दिलाएंगे भी इमिज होती क्या चीज़ है फील दिलाएंगे कि नाइट अ Allison ऑली आठिक मुहता था क्या छाब एक प्लेमिरर बना लेते हैं पहले इमेज फॉर्मेशन कहां देख लिते हैं प्मॉन्ट ऑप्जेटें उसके आज extended object हैंगे भी point object, छोटा सा object है, point object, point के लाबर, ठीक है, बिन, तो यह हमने बना लिया mirror, यह हमारा मालू कोई point object है, यह हमारे पास mirror है, यह point object हो है, अब इसकी image कहा बलेगी, कहा दिखाई पड़ेगी, क्या होगा, यह हमने सीखना है, महां लेते हैं, यहां से एक ray of light, ऐसे एक खटाक से, mirror पर टक रहे, mirror पर टक रहे, mirror से यह ray of light reflect हो जाएगी, ऐसे, अब बना चो देख रहा है, वो इधर से देख रहा है कहानी को, अपन शीशे के अंदर बुसके देखते हैं कि शीशे के बाहर से, तो यह जो rays आ रही है, हमारी आख इदर पूरी बड़ी से है, यह जो rays आ रही है, यह हमें कहां से आती हुए दिखे नहीं, से आ आता महतना से टॉड़ी ना उसको रही हाते हैं मेरे को सामने से कैमरी की रेस आंते ही है我र को लग रहा है गामा मестना, तो इस बंदे को लग रहा है, रेस अंतली है तो सोचेगा, यह रही हमाले है कि यह पीछे से आ रही होंगी बाइस आप यहां से रही है अच्छा एक काम करते हैं यह जल्म टकना रहे हैं खटाग और तिंग अव्य तोनों इस जो अ मिल इपकर रही है आरी आंक ने सोचा एक रेस कहां पर मिल नहीं है, अमारी आंक हमेशा ही सोचती है रेस कहां मिल नहीं है, तो उसे दुर्ण ना पड़ा है यहां मिल नहीं है, वो तो दोनों रेस को सोचेगा और अपने आप एक illusionary, एक illusionary image बनाएगा कि रेस पीछे मिल नहीं जाके, तो हमें जब लगेगा कि रेस यहां पे आके मिल रही, और हम यहां पे बना लेंगे image, यानि image कहां बनती है, mirror के अंधर बनती है, पीछे नहीं बोला, मिल के अंधर बनती है, लाइट प्रेस कहा से आती हुई मालूम पड़ती है हमें लगता है कि वह इमेज और हमें ऐसा फील होता है कि जो कहा से आ रही है इमेज से आहां से पता ही चलता कोई ऑबचेक्ट है सब्च में आ रही है बात अब बनाने का तरीका को सिखा लेगे, शॉटकर सिखाएंगे, असान तरीका सिखाएंगे, अभी तरीका समझो, तो यह reflected ray, यह reflected ray, हमारे दिमाग ने imagine किया कि पीछे से कहीं आ रही होंगी, और mirror के अंदर कहीं image, mirror के अंदर, अब आजकल तो ठीक है, क्योंकि आप बच्पन से देखते आ रहे हो mirror, सोचो, जैसे पहले mirror नहीं रहा होगा, पहली बार किसी इनसान ने शीषद हाए, यह क्या, मेरा duplicate, डर क्या होगा, यह क्या हो रहा है, यह इसके अंदर मैं ही दिख रहा हूँ, पानी के अंदर मैं ही दिख रहा हूँ, यह क्या चीज है, तो उसे ही तु में meet करते हैं, यहां को raise meet करानी है, उसने meet कराती है, हाँ, अगर raise actual में meet करती हैं, तो हम बोलते है, real image, और यहां पे appeals to meet है, तो virtual image, तो एक चीज़ आपको समझनी है, कि plane mirror forms, virtual image, plane mirror forms, virtual image, क्या यह सच में exist कर रहा है, नहीं, एक virtual, हमारी सोची मन गड़त कहानी, ऐसी image को हम कि उसी screen पे नहीं obtain कर सकते है, cannot be obtained on screen, बढ़ा होगा, virtual image के बारे, अब important point सुनो, plane mirror का, plane mirror का एक important point यह है, कि जितना दूर object mirror से होता है, उतनी दूर image भी mirror से होती है, the image is formed as far inside the mirror, as far inside the mirror, as the object is in front of it, जिस भी भाशा में लिखना चाहो लिख लो, Chinese, Chinese में, कहानी समझ गए रहा है, कहानी समझ गए रहा है, जितनी दूर object उतनी दूर image, इसका जल्दी से proof देख लो, इसका proof देख लो, क्लास 9 की बात आई हैं यह सब है, यहां पर object बना लिया, object से एक रेज़ी खचाक, यह reflect के जाएगी, तिंग दिंग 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 पीछे से आती यह दिंग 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 दिंग, एसका है, इसे, सही। अब और एक रे नीचे ले जानी जगां मैं ऐसे ले जा रहा हूं कोई दिकत है किया में ऐसे में जा सकता हूं क्या है normal incidence अभी सिकाए ना एक रेस ऐसे ले गए एक रेस वर यहांगे को दो रेस चाहिए होती इमेज बनाने दो रेस यह हो कत करती है कम से कम दो रेस जब तक रेस कॉट नहीं तब तक image नहीं जब तक रेस-Cut नहीं तब तक image नहीं हाँ भाई बन गया कैसे एक रे यह नॉर्मल इस्टेंस वाजी यह जैसे लड़ेगी वैसे ही वापस आ जाएगी रिफ्लेक्टेट डेस ही आस्ते पे अब याली डेस जब इसी वापस आएगी तो हमारी आइस को क्या लगेगा रेस कहां से आ रही कहीं पीछे इसको मिलाने ही कोशिश करें हैं हम ले जाकर यहां बोलो बात समझ में आ रही है एक रेसे मारी यह इससे निकल गई ठीक है आपने उसको पीछे देखने कोशिश की और एक रे हमने नॉर्मल इसिटेंस वाले ली जाकर लड़ी और सीधा लड़कर वापस यह रिफ्लेक्टेट डे आ गई और यह रिफ्लेक्टेट डे दोनों रिफ्लेक्टेट डे इसको आपने पीछे मीट कर आया कहीं यहां मीट कर गई यह हमारा ऑब्जेक्ट हो गया और यह हमारी इमेच होगी हमें प्रूफ करना है यह यह बराबर का है ठीक है एक काम करते हैं यहां पर नॉर्मल बनाते हैं टांग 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 डांग यह क्या बनीम नॉद इस सपिस बिए उन्हें घंगी अगर मैं थीटा उन्हों तो यह भी थीटा हो कि और किया है यह यह उस STAR ने-मिडी चरहले किया यह नोर्मलल खिए पर वेकिशन नॉद कि दिए जुबन रहें दोनों पुखाओ और ती कमन उनरफ ट्रेंगयर के तीन हें अंगिल बराबर हैं और शी ara common है, एक ये ट्रैंगल, एक ये ट्रैंगल, लाज ट्रैंगल का खेल खेलना है, इस ट्रैंगल और इस ट्रैंगल में देखो, तीनो एंगल ब्राबर, एक साइड कामन, तो A, S, A से ये दोनों ट्रैंगल concurrent होते हैं और concurrent होते हैं यह side और यह side बराबर होती है यानि object is या image is that far inside the mirror as the object is in front of it यानि अब आप plane mirror में image बनाने के लिए ray diagram बनाना छोड़ दो मतलब एक trick लगा दो आप image पहले ही बना दो कैसे बना लोगे आप mirror को पकड़ो, object को पकड़ो मह लो object दो cm आगए है तो आप यहां से perpendicular खीच कर 2 cm अंदर जाकर image बना जो एक किस के perpendicular mirror एक mirar के perpendicular खीच कर 2 cm अंदर जाकर image बना दो यहीं तो किया जित्स हमें और object के दूर इमेज टक टक गिर है जो प्रोफेशनल तरीका है वो तो यह है कि रेज लाओ और रिफलेट कराओ फिर एक रेलाओ रिफलेट कराओ दोनों एक रहाओ चाहुँदा चाहुदा इसे करक्षे जहां मीट की वहां इमेज बनी यारू दिमाख लगा गई हो आपको पत्रा जित्ती दूर बत मेर्व पर्पेंडिकुलर चलना क्या करो तू करो इमेज न कि टू कि इमेज डॉप कि अब प्रपेंडिकुलर on प्रॉम ऑब्जेक्ट बसको ड्रॉप पर्पेंडिकुलर और मिरर फ्रॉम ऑब्जेक्ट और उतनी अंदर चले जो जितनी आगे ऑब्जेक्ट वाकिया समझ सकते हो ठेक है अगे समझ में आ गया पॉइंट ऑपजेट कहानी वर्चोल इमेज बनती है क्योंकि रेज अच्छल इमेट नहीं करती है ऐसा लगता कि वहां से कुछ रेज आ रही है हमें यह वहां से रेज आ रही है हमें लगता वहीं हम खड़े हैं और दूसरी चीज उतनी ही अंदर बनती च्प्वक रद्याहाँ से देखो मालो की मेरे ऐसा है तंटंटंटंटंटंटंट और अबजेक्ट की है अब इसकी वेस्ट रहा बनेंगी बताओ ऐसे जित्ती दूर ऑबजेक्ट उत्ती दूर इमेज अंए करना ना मेर के पर्पेंडिकूलर चलना है यह गलती नहीं करना ह अब्जेक्ट से पर्पेंडीकुलर की राउ मिरर पे और फिर जितनी दूर आपजेक्ट है माई लो यह L है तो उतनी ही दूर इमेज बना दो एर डिस्टेंस में, बोलो समझ में आए हैं, ऑबजेक्ट और इमेज को जॉइन करती हुई जो लाइन हो, वो मिरर को परपेंडिकुलर काटती हुई जाए, समझ में आए हैं, ऑबजेक्ट और इमेज को जॉइन करती हुई जो लाइन हो, वो मिरर को इसके बाद, एक बार इमेज पता चल गए, एक रही ऐसे मादो, अब आपको पता है, इमेज यही बन नी है, यानि रिफ्लेक्टेड रेस यही अपियर करी नी मीट होती हुई, एक रही यह उठा लो, आपको पता है, यह रिफ्लेक्टेड रेस जहां भी जाएंगी, पीछे यही मिलेगी, तो पहले ही मिला तो, अब भीजो, इसको भी पहले ही मिला तो, अब भीजो, बहूनों बन क्या रेडुवाएंग कहा हमां चोरी, पहले से इमेज बना लो, जती दूर ऑब्बच्टेड उत्ती दूर इमेज पर्प fact is बेचल चल कह, जती दूर ऑबच्ट यहां से रिसला यहां लड़ा है जो भी रिप्रेक्टिब टेजर पीछे यही मीट करेगी तो पहले नीठी करा लो फिर फीच दो क्लियर है और जैसे में बढ़िया सवाल यह बन सकता है कि बताओ इस केस में इमेज बनेगी की नहीं बनेगी जल्दी से जल्दी से आपको सारे कंसेट्स सीखने बढ़े बढ़ें कुछ नहीं करना है यह यहां पर खतम होता हुआ दिख रहा है कोई बात नहीं इस मिर्ट को आगे एक्सेंट कर लो आगे एक्सेंट कर लिया जित्ती दूर ऑपजेट पर्पेंडिकुलर लाइंग खीच क बढ़ें अतीदूर पे इमिज बना लो जितीदूर ऑप्यट मालए डिस्टंस डी है तो डी डिस्टंस पे इमिज बना लो अब बोलो कैसे बनी मिर्र तो उपपर है कुछ नहीं रेज ले किया हो यहां से कच्छा यह रेज आई अब यह रेज रिफ्लेक्ट हो के अधर जा क्योंकि मिर्र यहां पर खतम हो रहा है तो एक और और इसी रास्ते पर ले चलते आओ एक रह मैं इसे ले गया उपर टकरा दिया यह वी रिफ्लेक्ट होकर जाएगी और पीछे कहां मिलना चाहिए इमेज पर पहले मिला दो फिर रिफ्लेक्ट करा दो लो बन गए बोलो आपको मेरी बात समझ में आई अगर आपको पहले से पतल जाए कि में इतनी दूर बननी है जित्ती दूर ऑबजेक्ट है और मिरर के लाइन के परपेंडिकुलर यह लाइन होगी ऑबजेक्ट इमेज वाई तो खेल बड़ा सा है आपने यहां से एक परपेंडिकुलर प पीछा नीन आ सिता करते हैं यहां कोई मिरर प्रेजेंट नहीं है कोई मिरर प्रेजेंट नेगर है मैं इसको मिटार दूँ इसको मिटार दूँ इसको मिटार दूँ तो देखो ये कहानी हुई अब फील हो रहा है यह object से रेस गहीं गड़ी और पीछे जब आख से हम देख रहे हैं तो हमें object नहीं हमें लग रहा है यह तो कहीं mirror के अंदर से अ फिल रहे है अब फील मिबाद आओ एक सवाल करो रहा है तो फस्स नुमेर कल प्रेंट अप्रेंग से कॉस्चिन नुमर वान इज रहा है एज प्राइट टूदिटस अव इमच एक गडिन गोडिनेट गोटिकर दूटिट ग्रिनेट गोडिनेट करें यह एक प्लेन मिरर है, य एकसिस से 45 डिरी पे यह प्रिंटेड है, और अबजेक्ट आपका यहाँ पे है, यह आपका अबजेक्ट है, यहाँ से 2 सेंटीमिटर की दूरी के, find the coordinates of image, option देता हम में आपको, find the coordinates of image, the coordinates of image are 2,0, root 2,0, 0,-2, 0,-root 2, पॉस करके ट्राय करो, हो गया, मैं करूँ, चलो, सबसे बहरी बात तो कि image कहा वरीएगी, भाई mirror के पर perpendicular चलना है, और mirror तो यहाँ तक हाई नहीं object के सामने, तो एक काम करते है, mirror को extend कर लेते हैं, पिछली बार यही तो किया था, यही तो किया था, mirror को extend कर लिया था, फिर ऐसे image बना ली थी, तो यही हम ने किया, mirror को extend कर लिया था, यह object के सामने mirror दिखाई पड़ने लगे, बहुत खुबसूरत, अब क्या करना है, जित्ती दूर object, उत्ती दूर image, यानि एक perpendicular बनाना पहले तो, यानि यहां से इसे perpendicular खी चाहिए, यह angle कितना होना चाहिए, 90 degree, अब इक बताओ, यह 45, यह भी 45, यह 45, बच्चों यह 45, तो यह भी 45, बच्चा हुआ भी 45, द्यास देखो तो right angle triangle है, और ये right angle triangle triangle का haipo點use है, यह inequos है डो Alright आइसे 6 right angle triangle है, और ये रजी बर्ण बर्ण बराबर हैं, दोनrency सब्राबर हैं, तो यह root 2 और यह भी root 2 होगी हाहाहpow ह consideronse you square and root two, twitter, under root two, two, कितना है ऐगा, two, है भी नहीं समझे में आ रहा मुआ यह से नहीं ग्याएं आपसना है निद्सक्राइवा कि निपरीजिक्ट ब कउनवोमाई से मीशिल29 से संद्सक्राइब पर क्लों में यह लो इसका प्लओं कि दो नहीं वीज इसे हैं इता यह इक्यों संद्सक्राइब तो कोस 45 कोस 45 की वैलू 1 बाइ रूट 2 2 इंटू 1 बाइ रूट 2 तो फाइनल आंसर रूट 2 आया बहुत बढ़ी है यानि रूट 2 डिस्टेंस पे ऑब्चेक्ट है मिरर वाली लाइन से रूट 2 डिस्टेंस पे इमेज भी होगी यह यह बन गई लोग ख़त रंखे बड़ी, अब आपनी कैसे पता चला, यह यहीं तो बनेगी, यहां नहीं बनेगी, अर यार, रूट टू कितना होगा, टू रूट टू, ठीक है, यह यह इतना है, नबदे, अब यह नबदे होगा, यह 45, तो यह 45, तो यह 45, अब यहां से यह पूरा टैंगल देखो, बड़ा बहुत आपको मैंस भी आनी चाहिए, यह 2 है, यह 2 रूट 2 है, यह 2 है, यह 2 रूट 2 है, तो डेफिनेटली यह भी तो 2 ही होगा, 2 का स्क्वेर 4, 2 का स्क्वेर 4, प्लस करो, अंडर रूट 8, 2 रूट 2, यान यह डिस्टंस भी कितना होगा, 2 सेंटीमेटर बीचे, बहला बा आपकेस 2 रूट 2 है, यानि दोनर साइट दो दो होनी चाहिए, अगर एक दो है, दूसरी की दो होगी, तो इमेज यहाँ बनी है, कहाँ पर, 0 कॉमा माइनस 2 पर, option C, बोलो आ गया, आया समझ में, बहुत बढ़ी है, मिटाने, चल, तो यह हुगा, पॉइंट ऑप्जिक का अब ले लेते हैं, extended object, extended object मतलब, लंगा सा object, ठीक है, तो image formation by plane mirror में, image formation by plane mirror में, हम उठा लेते हैं, extended object, इसको बोलेंगे A, इसको बोलेंगे B, ठीक है, यह हो गया आपना plane mirror, हम से कहाँ, इसकी image बनाओ, पूरे पूरे extended object की, अब तुम दिमार्ग लगाना स्टार्ट को, कि भाई, अब एक ही image, जित्ती दूर A mirror से है, यह extended object है, पूइंट से बढ़ा, इस पूरे A B की image बना लिए, अब जित्ती दूर A है mirror से, उत्ती दूर A की image बना लो, यह इतना है, ना, A dash, जित्ती दूर B है, उत्ती दूर B dash बना लो, ठीक है, और कहा बनाना, स्ट्रीट लाइन के ब B dash, और A dash B dash को जोड़ दो, image बना लो, कितना ही असान है, आपको पता है, जित्ती दूर object उत्ती दूर में, जित्ती दूर यह object उत्ती दूर में, इस दूरों को जोड़ दिया, image बना लो, यह आपने really खंचात माली, अब यह reflect होके जिधर भी जाए, जिधर भी जाए, जाले से ही A dash से जोड़ दिया, और यह बना लो, एक और रेच चाहिए, तो एक रेच तो यही वाली उठालो, इस पर, यह गई, लड़कर वापस, यह आपके, दोनो रेच काहा मिलनी है, यह आपके, B से भी दो रेच चाहिए, एक रेच यह उठालो, काह मिलेगी, पीछे पूला सही है, एक रेच यह उठालो, रिफ्लेक्टो के वापस, काहा मिली दोनों रेच, पीछे, बिल्याश में, बोलो आगे है, एक स्टेंड अब्जेट का खेल, जड़ा इसकी इमेज बनाओ, जड़ा इसकी इमेज बताओ, कैसी बनेगी, जल्दी से, जित्ती दूर A, उत्ती दूर A की इमेज, यहाँ पे मालनो, A डश, जित्ती दूर B, उत्ती दूर B की इमेज, B डश, बनगी इमेज, रे डाइग्राम बनाना है, और A डाइग्राम बनाते हैं, एक रे मैंने यह उठा ली, पीछे A डाइश चे मिला दी, पहले से, फिर रिफ्लेट कराई, यह लोगिक समझ में आरा, पहले ही मिला हो, दूसी रे भी चलो उपर ही ले चलते हैं, इस बाग, कोई दित्तत ने, य ओपर B डाइफ चाहिए, और यह ऐखे लुगेश कराओ जिए इस यह लेगा ही, कहां मिलनी चाहिए, क्यां-क्र एक एफिलिट बात में पर पता है, पीछे जाखे कहां मिलना है, प्रे और प्र उठा लिया, कहां मिलेगी § लो आ गया समझ में कैसे इमेज बनानी है और दिस्टन्स देखके इमेज पहले से बना लो फिर उसके बाद रेटा इलाव में वन वड़ा कहानी देख लो क्लियर है जड़ा एक सवाल बताना इसके बाद मिटा रहे हैं सवाल यह है आपको अब क्रिक समझ में आ गई ना कि पहले इमेज बना लो और रिफ्लेक्टेट रे पहले ही बना लो पहले खीच लोग कहां जा रही है और जैसे मानलो इसमें सवाल है कि मानलो एक घड़ी है उस तो गड़ी में तीम बज लगा थो तूज है कि अधूए के उसकी अंदर हमें कितना बजा हूगा दिखाई पढ़ेगा सरतीनी दिखेगा नहीं वह लिखने वाली घड़ी नहीं यह वाली है अब इसमें बता दिखेगर शीषे के अंदर क्या दिखेगर यहां कुत्री दूर यह पॉइंट दिखेगा यहां पर जितना दूर उत्तर दूर लिए और यह माल लो यह एतनी दूर है यहां से मिरर से यहां पर हो जाएगा इसको देख लो यह तो CD-line जित्ती दूर यह उत्ती दूर यह और O बुले कि बने बात समझ में आ रहे हैं यह एरो है जित्ती दूर है उती दूर बनाया यह ओ पॉंट जित्ती दूर है यह यह जित्ती दूर है अब देखो ध्याना देखो यह आपको नौ बचावा नहीं थी काई बढ़ा वाब बैवा यानि शीशे के अंदर नो देख रहा है को दो करेंद करने हैं गदों है समयोगा मनोच पेंठी पंदरा सेकेंड गड़ी में समय को रहा है और इसकी मेरे रिमेश में बताओ क्या समय होगा करो इसको डाइग्राम बनाके दो बचके 35 मिनेट 15 सेकंड तो ऐसा नहीं करना है इसके लिए एक ट्रिक आपको बता रहे हम कि देव हुए समय को 12.0000 से माइनस कर दो क्लॉक से या देना कौन सी होती है यह वाली इसमें समय माइ पड़ाता यहां से इक हासिल लिया यह इसकी हो जाता है यह इसमें से दिया हुआ समय माइनस कर दो जो आंसर आएगा वह मेरे इमिज का टाइम होगा जैसे इसमें से मिसको माइनस कर दें 115960-23550 यह हो गया 45 यह 4 तू ना तो मिरे इमेज में यह समय हो रहा होगा जैसे बापको कोंपलेक्स टाइम हो मिनिट्स हो सिर्फ हो तब इसमें से उठाके माइनस करके सीधा आसर बता देना डैकराम आइगराम से तब काम नहीं बनेगा जोड़े इसको फिर आगे बढ़ते हैं हम इतन नए तरय के कोश्चन की तरह चाब लिया चाब लिया बहुत बढ़ी है चलो अब आता है आज का असली पार्ट जहां हमें minimum length of the mirror या minimum height of the mirror पता करनी होगी पहला कोश्चन लेते हैं बढ़ा famous कोश्चन है बहुत famous तो करने का जो तरीका हम बताएंगे वह सबसे बढ़ी होगा कोश्चन को आपने देख रखा होगा अब बाए ओफ हाइड एच वांट्स तूशी कि इस फुल इमेज इन आ प्लेन मिरर एक प्लेन मिरर में वह अपनी complete इमेज देखना चाहता है सर से लेकर पाउं तक फाइंड दा मिनिमम लेंट ओफ मिरर रिक्वाइड यानि कम से कम मिरर कितना बढ़ा हो कि उसके अंदर आप अपनी पूरी इमेज देख सके इतने छोटे से मिरर में मेरी पूरी इमेज कभी आई नहीं सकती ठीक है कम से कम मेरी height का half height का mirror होगा तभी मेरी image उसमें पूरी दिखाई पड़ेगी यानि answer है H by 2 कम से कम mirror की length ह by 2 होनी चाहिए तो answer तो पता है इसको करने का तरीके भी बहुत है बट जो वहां तरीका बतारें, उसको ध्यान से समझो, क्योंकि ऐसे बहुत से कोशिन बनेंगे, तो ध्यान से देखो, हम क्या करने हैं, हम यहां पर बॉइ बना लेते हैं, यह मैंने बॉइ बना लिया, ठीक है, यहां मालो, यहां तो उसका हेड है, सबसे उपर, बीच में कही इसको बोला ए इस कोじゃあ 6 इसको भ। इसको बुला वी कि अभी इसी के बराबर का बना लो इस बत Bunu किआ बबना अभी इसी के बराबर का मिरर बना दो प्रों जिता कम ऐँ यह होगा हटा लूगं पहले बराबर करा में अब इसकी में बना में नेक्स टेको इसकी इमेज जितनी दूर औबजेक्ट उत्ती दूर इमेज जितनी दूर ऑबजेक्ट उत्ती दूर इमेज तो यहां पूर से आने वाली रे हमारी आंकों तक पहुँच जाए कि और फीट से आने वाली बी हमारी अन्कों तक पहुंच नूइए लगा हैं साल्ग तो एसा ए यह यह ऐगी होगी सब क्या आइग Absolue पीछे इसको extend करेगी तो वहां मिला इस तरह से feet की बात है तो feet से भी रहा कि आख पे लड़नी चाहिए यह हमें लगेगा रहे कहां से आ रही feet से बड़ा actual में तो race यहां से आएगी a ऐसे और reflect होके जाएगी ऐसे हाँ पीछे ले जाने पे लगेगा कि यहां से आ रही मिलर से जित्ती दूर object उत्ती दूरी में चाहिए अच्छा अब देखो क्या करना है थोड़ी सी geometry समझनी है मैं यहां से एक line बनाके यहां पे जो देता हूं अब आप यह बड़ा वाला triangle देखो यह triangle बड़ा वाला ठीक है यहां पर कुछ naming कर लेते हैं इस point को P बोल देते हैं इसको Q बोल देते हैं और इस point को A यह बड़ा वाला triangle ज़रा आप देखो यह यह वाला यहां पर A ड़ाश यहां पर B ड़ाश और यहां पर B है और बीच में ऐसे line की चिभी है P Q ठीक है ना यह अला triangle में कितना है यह कितना है L और यह भी कितना है L यह L और यह भी L तुर देर क्लिए माल लेते हैं यह जो P Q है यह X है P Q को हमने X माल लिए अब द्यान से देखो यह छोटा वाला triangle और यह बड़ा वाला triangle क्या दोनों similar है बहुत clear होगा आपको कि छोटा triangle बड़ा triangle क्या हो जाएगा similar क्योंकि angles दोनों के बराबर है यह angle देख लो common है यह लपे है यह इसमें भी लपे है तीसरा angle अपने आप दोनों का बराबर तो छ is equal to a upon यह मतलब a dash b dash upon p q is equal to b b dash upon b q बहुते सोचों सही दिखा है यो बाई yoke is equal to y by yoke similar triangle की side का ratio से है यह दाश b dash हमको नहीं पता तो a dash b dash ही दिख लिख लिया p q को हमने x माना है b b dash हो गया 2l और b q हो गया l l से l मर गया देखो b q हो गया l b b dash 2l यहां से a dash b dash की value आपको मिल रही है कितनी 2x यानि यह हो गया 2x के बराबर ठीक है इतनी बात समझ में आई अब जड़ा यह नीचे वाला triangle देखो कि यह कि यह क्या बी डी डाश सी कि इसमें बीच में एक लाइन की चीजिए टैंगल दिखा रहा हूं दिख रहा है बी डी डाश और सी डाश सोई बी डी डाश और सी डाश इसमें बीच में एक लाइन दिख रही है ऐसे qr की गर पुछ हूं bq कितना है फिर से l और qb-l इसमें फिर से बी डाश टी डाश अपान qr is equal to bb-डाश अपान bq बोलो कोई दिख कर यो बाई यो इस यो बाई यो सिम्लर टैंगल की साइट्स का रेशियो से बी डाश टी डाश नहीं पता qr को आपने खुद वाई माना bb-डाश है 2l और bq है l l से l मर गया b-डाश c-डाश is equal to 2y यानि ये जो लेंद है ये 2y question खतम question खतम बताओ कितना mirror required है क्या ये part of mirror required है हमको जो head से raise आ रही है वो यहां से लड़कर चली गई यानि ये part required नहीं है ये बताओ क्या हमको ये part mirror का required है नहीं foot वाली जो raise है वो इसको नहीं से लगी गई यानि ये भी हम अटा सकते हैं ये भी required नहीं है सिर्फ इतना mirror अगर मिल जाए तो पूरी इमेज दिखे एड़ वाली रेज ये पैर वाली रेज ये इतने mirror में पूरी इमेज दिखाई पड़ सकते हैं इतने mirror का size कितना है size of mirror कितना है x plus y अच्छा y की height कितनी है ये पूरी height कितनी है बच्चों ये पूरी height कितनी है capital h के बराबर क्या capital h 2x plus 2y के बराबर दिख रहा है image का size तो same होगा जैसे object का size है तो size of yeah height of y कितना हो गया 2x plus 2y plane mirror में image और object का size same होता है ये point अगर नहीं लिखा था तो लिख लो plane mirror में image और object का size same होता है images of same size as that of object ठीक है virtual होती है image upright होती है मतलब सीधी बनती है और same size की बनती है as object ये तीनों बाते लिखनो in plane mirror the image is virtual virtual मतलब rays appear to meet the image is upright यानि image सीधी बनती है जैसे ये हैसे एसा नहीं उल्टे inverted नहीं बनी और तीसरी चीज of same size as object तो जैसा object है गुती बड़ी image तो अगर ये h है और ये 2x plus 2y तो दोनों बराबर है plane mirror में क्या-क्या image virtual है image सीधी है यानि upright या जिसको आप इरेक्री बोलते है और तीसी चीज same size as that of object अब ये 2x plus 2y किसके बराबर है h के बराबर है तो अगर 2x plus 2y h के बराबर तो x plus y किसके बराबर हो गया h by 2 यानि length of mirror या size of mirror required कितनी है h by 2 2x plus 2y से h बन रहा है या देको 2x plus 2y से h बन रहा है यानि 2 times of x plus y से h बन रहा है तो x plus y कितना हो जाएगा h by 2 ये करने का तरीका आपको सीखना था similar tangles लगाना सीखना था चले दूसरे question पे feel हो गया क्या करना है heads की raise को कहां लाना है आख पे pair की raise को भी आख पे ऐसे बनाया ऐसे ऐसा लग रहा है raise यहां से आ ली बड़ एक्च्वल में तो ये एक्च्वल में तो ये उसके आख दो tangles बना लिए और similarity लगाती है clear है आगे बढ़ें note कर ले pause करके चल अगर कोई confusion हो तो comment करना मैं इसका जलूर reply करूँए इस question में अगर आपको कोई कर दो ये भी बहुत famous है करने का तरीका मैं इसे खा दिया है अब देखें अब बॉय इस स्टैंडिंग कि मिडवें कि बिट्वीं कि अब वाल कि ओफ height capital H and a plane mirror एक इंसान एक दीवार और mirror के बीचों बीच खड़ा है find minimum length of mirror required so that the boy can see full image of wall पिछली बार खुद को देखना चाहता था इस बार दीवार को देखना चाहता है पीछे दीवार है बीच में वो लड़का है और सामने mirror लड़की भी हो सकती है मैं gender wise नहीं हूं ठीक है और सामने mirror है और जो बंदा इतम बीचों बीच खड़ा है अब यह mirror में पीछे वाली दीवार पूरी पूरी देखना चाहता है तो mirror की length कम से कम कितनी हो अगर दीवार की length h है बनायाएं के सीखो जडाः यहां मेरा की अबिच में कर लो बंडा कर लो सीखें यहां वाल बंदा कराई है कि यह वारा बंदा कराई médico कि other week और यह में ये मिलर और अब उसके जितना इस्टेंस यह उत्ते दिस्टेंस में मिरर लिखा है जो नहीं होगा उसको हम हटा लेकर बहुत बड़ी है यह इस्टेंस मान लेते हैं अब आप इसकी इमेज बना लो जित्ती दूर ऑबजेक्ट उत्ती दूर इमेज जित्ती दूर ऑबजेक्ट उत्ती दूर इमेज यह हो गया हमारा ऑबजेक्ट और इमेज का साइस सेंब होगा है अब बदे को रहा है यह यहां इसकी इस है इसकी इस इस अब इस बंदे को क्या देखना है find minimum length of mirror required so that the boy can see full image of wall पूरी दिवार चाहिए उसको mirror के अंदर यानि दिवार के उपरी कोने से आने वाली raise भी इसकी आँखों में चाहे और निचले कोने से आने वाली raise भी इसकी आँखों में चाहे यानि एक तो ये raise हो गई इसकी आँखों में जा रही है ये ऐसा लग रहा बी से रेज आ रही डी डैश है क्या बी डैश है सच में रेज आ रही असल में तो डी से आई है और reflect होके इसकी आंखों में लेए बोलो सही बोल रहा हूं ठीक है असल में तो यहां से ठीक है अच्छा ये length पूरी कित्ती होगी मेरे ख्याल से ये 2D होगा मिरर से wall कितना दूर है 2D ये तो मैंने ऐसी अपने आप डी बेर लिया है तो मिरर से image भी कितना दूर होगी 2D देखो image मना लिया हमने जित्ती दूर object जित्ती दूर image 2D पे object 2D पे image अब फिर से आपको वही symmetry वाला खेल खेलना है ये मैंने काट दिया 2 triangle बन गए इसको फिर से P बोल देते हैं इसको Q इसको R P, Q, R एक इस point की भी जरवत है let us call this point as C dash C नहीं बोला C dash को दिया अब आप फिर से 2 triangle देखो एक ये बड़ा let angle में उफा रहा हूँ यहाँ पे A dash यहाँ पे C dash यह point का नाम नहीं है इसको चलो C बोल देते हैं यहाँ पे C C की image नहीं है C dash आप पे C और बताओ एक line की चीए ऐसे P, Q बन्या A dash, P, C Q, C dash ठीक है अब यह C Q distance कितना है इस बार D और Q, C dash कितना है 2D P, Q कितना है नहीं पता let this be X अब आपको A dash, C dash की value चाहिए similar triangles दिख रहे होंगे तो Y by Y is Y by Y A dash, C dash upon P, Q is equal to C, C dash upon C, Q बोलो पोई दिखकत Y by Y is Y by Y तो A dash, C dash और B Q को आपने कुद X माना है C, C dash कितना हो गया 3D C, C dash 3D और C, Q कितना हो गया D D से D मल गया A dash, C dash का मौन को भी 3X तो यह हो गया हमारा 3X के बाराबर इस तरह सब नीचे आला triangle उठालो पुरा यह बढ़ आला triangle समझ में आ रहा है यह triangle, यह C है, यह C dash है, यह B dash है और यह एक line में खिची हुई है Q, R की दिख रही है Q, R की C, Q कितना है, D Q, C dash कितना हो गया 2D बचा यह D, यह 2D पहले यह अला triangle उठाया अब यह बढ़ा C, Q, C dash C, R, B dash यहाँ पे हम Q, R को इस पर Y माल लेते हैं इस distance को Y माल लेते हैं अब बताओ, क्या हम लिख सकते हैं C dash, B dash upon Q, R is equals to C, C dash upon C, Q बोले सही है Yoh by Yoh is Yoh by Yoh similar triangle देखना हाता है बड़ा triangle लेते हैं तो इसका perpendicular upon S इसका base upon इसका base तो C dash, B dash की value कितनी है यहाँ सॉल परते हैं C dash, B dash की value कितनी है अपने को नहीं पता Q, R की value कितनी है Y, अपने खुद माहना C, C dash कितना है 3D और C, Q कितना है D C, D dash is 3Y मतलब यह length आई 3Y यानि H किसके पराबर है 3X plus 3Y क्योंकि object और image same size के होते है plane mirror में अब मुझे बताओ mirror कितना required है क्या यह mirror required है नहीं जो head की raise है मुझे यहाँ में मिल ली head क्या ball का जो kona है उसकी raise यहाँ मिल ली यह mirror हटा दो required नहीं है क्या यह mirror required है यह required नहीं है तो कि food से आने वाली raise है सिर्फ इतना ही mirror required है कितना X plus Y size of mirror कितनी required है X plus Y height of Y कितनी है H height of wall कितनी है H और H किसके बराबर है 3X plus 3Y 3X plus 3Y is equal to H तो भाई X plus Y H by 3 के बराबर यानी mirror की size कम से कम H by 3 हो आप चाहोते दोनों के सरट भी सकते हो छोटे मोटे competition के लिए एक इंसान को अपनी पूरी image अगर plane mirror में देखनी है तो mirror की height कम से कम H by 2 हो इंसान के height की आधी हो कम से कम उससे ज़्यादा में भी काम चल जाएगा अगर एक इंसान एक दिवार और एक mirror के plane mirror के बीचों बीच खड़ा हो उस time उसे उस दिवार की पूरी image देखनी है mirror के अंदर तो कम से कम mirror की length H by 3 हो अगर उस दिवार की length H है clear है समझ में आया करने का तरीका मैं डार दे एक बढ़िया सवाल ने इसी पर अब आप खुछ से करके दिखाएंगे स्यार है आप दे सवाल पक्का let's see सवाल कुछ कुछ आसा ही रहेगा यही रहेगा एक दिवार रहेगी एक mirror रहेगा एक लड़का रहेगा थोड़ी कहानी में हम चेंज करेंगे हम बना देते हैं चलो सवाल इस बार बना के दिखा देते हैं यह दिवार है मेरी यह wall है ठीक है और wall की height हमको दे रखी है फेसे कितनी capital H यहां बन्दा खड़ा है ठीक है और यहां mirror लगा है ठीक है और इस बार बन्दा बीचो बीच नहीं खड़ा बीचो बीच नहीं खड़ा इस बार बन्दा बीचो बीच नहीं खड़ा इस बार मान लेते हैं यहां से A distance पे हैं और यहां से मस्क वह सवाल बराबर बराबर डिश्टन्स पे नहीं वह से एक डिस्टन्स पे मिरर्स भी सब्सकरारे को प्लोड़ारी बदश्टयंद गयर देदे कि यह तो S8 समझ रहो, इंसाम में सवाल कैसा ही बन सकता है, वैल उस देखे, कि एक इंसान है, उसकी हैट 10 cm है, तो मिरर की हैट कितनी हो नहीं चाहिए, कम से कम 5 cm हर तरे के सवाल के लिए, अब यहाँ भी क्या दिया, इंसान की हैट नहीं दिया, बोला मालो यह 5 cm यह बोला 2 cm, तो हमने A 2 cm, कर नहीं दिया, वैर 1 cm, तो हमने द कम पूढ recount, Fyint the minimum length of mirror so that the boy, दो इस बाद लिल है है, एै e so that the girl can see full image of wall inside the mirror, find the minimum length of mirror, करो बूच से करो, required so that the girl can see full image of wall inside the mirror image नहां बनती है mirror के अंदर back of mirror नहीं inside the mirror के अंदर एक दिनिया है mirror चलो हम इसके आपको options रेते हैं a, b, c, d option है आपके h, a, by, b h, b, by, a h, b, by, 2, a, plus, b h, b, by, 2, b, plus, a so इस चीज़ करते हैं h, a, by, 2, a, plus, b h, a, by, 2, b, plus, a try करो pause करके यह वाला कुद से option जब तक match ना हो तब तक try करते रहो तुरिंट give up मत क्या करो कोशिश करो तरीका मैंने सिखा दिया हो गया pause करके try कर लिया pause करो, try करो कुछ से give up नहीं करो बन जाएगा तरीका सिखा दिया है कोई टप सवाल नहीं है क्या करेंगे करें इसकी सबसे पहले image बना लो इसको बोज़ेते हैं चलो A इसको बोज़ेते हैं capital B जिती दूर object उती दूर image e-dash ठीका एदिये सांब्न आु e-dash b-dash ठीका मां अच्या अब पूरी दिवार कब दिखकेगी इसका लिए पना लिए आखी अब पूरी दिवार कब दिखेगी जब A- नियोगा रहे पह पहराँ चाला है और B- चातिहाँ है कि यहां से जोने है नाम करन कर लेते हैं P Q Q R इसका नाम रेते हैं C इसका नाम मिल्रर से object कित्थी दूर है a plus b तो image भी किती दूर होगी mirror से a plus b अब एक बाब बड़ा रट एंगिल उठा लेते हैं उपर अगरा अगरल मतल बड़ा मतलों उपर अगर उपर रट एंगल उठा लेते हैं यह उठा लिया यहां पे c है यहां पे a dash है यहां पे c dash है अपान PQ is equal to CC' अपान CQ A'C' नहीं पता PQ की वैलू X मानी CC' कितना हो जाएगा इस बार 2B plus A अपान B वोड़ा सही है Yो by Yो is Yो by Yो प्रोसीजर समझ में आ गया है तो Y by Y X और Y कितना हो गया 2B plus A upon B यहां से A'C' की वैलू कितनी मिल लही है X into 2B plus A by B जर् Sheep और मीचे राख एंगल उठाओ आँग नीचे राख एंगल उठा लिया हां यह कितना है C यह क्या है B' बीच में एक राइन काट रहे है QR ये CQ कितना है B और ये कितना है A प्लस B फिर से क्या कहेंगे QR को Y मान लेंगे अब क्या बोलेंगे C-V- upon QR is equals to C C- upon CQ अब ये रट के नहीं आ सकता बच्चा एक्जाम में इसके लिए चाहिए आपको करने का तरीका वो रट सकता है कोई कि कम से कम मिरर की लेंथ कितनी हो पूरी इमेज दिखे है एच बाई 2 दिवार पीछे मिरर आगे मैं बीच में दिवार की हाई डेच कितनी लेंथ होनीच है मिरर की है एच बाई 3 ये कैसे रटेगा तो C-B- upon QR के वैलू बोलो Y C-C-दाश बोलो 2B plus A C-Q की वैल बोलो B यहां से C-B- is Y times of 2B plus A by B तो आपको A-C- मिल गया ये कितना आया है X times of 2B plus A by B C-B- भी मिल गया ये कितना है Y times of 2B plus A by B कि यहां तक नोट करों सवाल में टाल दूँ मैं minimum length of mirror required so that the girl can see full image of wall inside the mirror अप सुभूँ कितना mirror required है इतना इतने से काम बन जा रहा है top volume बी और bottom volume बी बी यानि size of mirror required size of mirror required किती है X plus Y हाइट ऑफ वाल कितनी है हाइट ऑफ वाल कितनी है है एच बोलो या इसको यह बोल सकते हैं नहीं आदा समझ को यह बोले या इमेज की हाइट बराबर हो भी कितनी है जड़ा देखो वहां से दोनों को एट करोगे तो 2b प्लस a by b common हो जाएगा और यह बचेगा x plus y बोलो यह पूरा जोड़ोगे जब जोड़ोगे तो 2b प्लस a upon b common x plus y यह किसके बराबर होगा अब यहां देखो आपको x plus y की वैलू चाहिए x plus y की वैलू क्या आएगी h into b upon 2b plus a बोले है x plus y की वैलू देखो यह उद्धर चाहिए एच इंटू b upon 2b plus a एच इंटू b upon 2b plus a आ गया मजा आया बहुत बढ़िया तो आपको यह process आना चाहिए तब ही आप इसका कोई इसके सवाल नहीं हिला सकते हो अब एक्जाम में यह भी ना देखे 5 cm 2 cm क्या पता इसकी हाइट यहां पर गन्फ्यूस करने के लिए कि इसकी हाइट यहां पर 3 cm जबके आपको पता है इसकी हाइट से सवाल का कोई लेना देना नहीं है क्लियर है हो सकता दिवार के हाइट देदे 10 cm वो दे 2 cm 3 cm क्या करना है एक की वैलू को दो रख देना बी की वैलू को तीन रख देना है एक की वैलू को दस रख देना अंसर आगे इसलिए मैंने बेरेबल स्टम में सॉल्व कराया है क्लियर हुआ करने का तरीका आज आएगा तो आपसका कोई भी सवाल हिला दोगे यह है किसके बनाबर यह प्लस यह यहां से तू भी प्लस अभाई भी कॉमान एक्स प्लस वाई एक्वल टो एच अब हमें क्या चाहिए सा कि किस चीजसे है ओप्लस फिल्ड ऑफ विव कहां तब कोई चीज दिखाई पर रही ह naar अब कवुज़ का यहां से देखे रहे हो इसको हम बोलते हैं field of view यह कहां तक इमेज दिखाई पड़ रही है इसको जैसे जैसे दूर जाओगे field of view बढ़ता जाएगा कितने दूर तक image दिखाई पड़ेगी कितने बड़े ब्रैकेट में image दिखाई पड़ेगी क्लियर हो रहा है मैंने object से corner corner पे mirror के range डाली image पहले से बनाली मुझे पता है जितनी दूर object इतनी दूर image पर्पेंडिकुलर लाइन पे डॉट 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 और इसको बोलते है field of view अब इसी के ऊपर सवाल है नोट करना नोट कर लो छोटी सी बात दी चाप लियां ओप सवाल वह पिछले concept पर तुप इसका use होगा क्या है सवाल सुनों बढ़ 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 यह सवाल है बहुत बढ़ यहां यहां पे एक plane mirror है मेरे पास इस plane mirror की हमें length दे रखी है d इस plane mirror के center के सामने एक point source of light रख था है point source of light point source of light s is point source of light एकदम इसके center से यह d by 2 यह d by 2 और यह source of light रखा है यहां से L distance पे ठीक है इस mirror से 2L distance पे के distance पे इस mirror से 2L distance पे एक इनसान है ठीक है अभी लड़का आया लड़की है क्या नहीं पता हूँ जब और वो सीधा सीधा चल रहा है parallel to the plane mirror कैसे चल ला है parallel to plane mirror यह सब language में लिखा रहा है सवाल के मैं बता दे रहा हूँ एक इनसान है जो यहां चल रहा है parallel to the plane mirror to a distance question है question है to what maximum stretch मतलब length the man can see image of of light source in the to what maximum stretch yani length the man can see image of point source image of light source s inside the mirror पहले copy करो सवाल समझो एक plane mirror है D length का उससे L length पे point source of light s रखा है 2L length पे एक इनसान है जो mirror के parallel यहां पे चल रहा है पूछ रहा है कितने लंबे stretch में यह इनसान इस point source of light की image को देख पाएगा सवाल समझाएं यह point source of light है इसकी image कहा बनेगी image बना लो पहले से आप दिमाग वाले हो गया हो यहां से L length में यहां कही image बनेगी as a dash कितनी दूर तक जाने पे इसको image दिखाई पढ़ रही होगी मतलब एक time आएगा आप निकल जाओगे आप चल रहो चल रहो सामने mirror एक time के बाद उस mirror में आपको source of light की image नहीं दिखती कभी अपने सामने mirror रखो और अपने पीछे कोई भी हो जैसे white board में सामने mirror रहता है आप महाँ पीछे सामने mirror जो उनको बताता है क्यामरा से ही चलना एक नहीं थोड़ी बहुत चीज़े कभी पीछे आपकी देखना पता है तो इसलिए हमने पुछा कितने stretch तक इसकी image आपको दिखाई पड़ी तो देखो यहां से निकलने वाली सबसे corner से race कौन सी है एक यह एक ही ए ऐस है ए ऐस है यही रेस है बोलो ठीक है यही रेस बनेंगी बोलो यही रेस बनेंगी हम हम actual में यह जो रे आपको दिख रहे है actual में तो यहां से आ रही है ए यह यह ऐसे गई लड़की ऐसे बढ़ इंसान को क्या यहां इससे light आती दिख रही है उससे तो लग रहा है कि यह light ray कहां से आ रही है पीछे यहां से जैसे यह वाली रे है तो यहां से आ रही है देखने भी तो लग रहा है यहां से बड़ अक्चुल में तो बड़ निसान हो क्या लगेगा यहां से बड़ अक्चुल में समझ में आ रहा है हमने का सबसे कॉर्णर से जो रे जाता है उसे यहां पे आके भी रही लाइट सोर्स दिखाई पड़ेगा इसके आगे निकलते ही निकलते ही उसके लाइट सोर्स की इमेज दिखना बन हो जाएगी जैसे इस इसको प्रास्ट करेगा इस दो कोई रे रेस यहां से थोड़ी Vanguard तो यहाह से निकली ही दिये तो मेरे खें confidently रिठ Inlaş NEW रिए इसकी लाश्ट है कि यहीं सबस्क्राक। मझें यहां पर सब्सक्रा ज़र के यह थो उनूर्ट चीज्ट है यह तो पॉर्च्वल है एक्टॉल में तो इमेज बनी नहीं है, वर्चॉल, एट पर इसम दिस्टेंस, एड एक्ट, एक्टॉल पर परवटी जोड़ गई, वर्चॉल, इमेज, एट पर इसम दिस्टेंस, जिती दूर ऑबजेक्ट, सेम साइस की, और सीधी, खेले तो पॉइंट सोग से, तो यहां आ आपका ओप्ष्ट यहां एक बार खुट से, मैं औका ऊप्ष्ट देता हूं, आपका ओप्ष्ट है, अपक्रिस्ट पॉप्ष्ट करके खुझ से, पॉच्छ करके, हो गया, चलिये, मैं करों, पॉच्छ करके ट्राइ करलो, आगे अंसर, एक बड़ा रठेंग लिए यह है नाम करना पड़ेगा आए यार ऐसी कर लेते हैं अधिक लेकर अचले पर लड़ करते हैं इसका नाम पड़ा हुआ इसका नाम देते हैं इसका नाम देते हैं सीड़ेश तो तो इसड़ेश और एए और सीडर और बीच तो यह इसका आधा, यह D है तो यह कितना? D y 2 अरे जी, हर बार X लेंगे अरे भाई दिया है ना कि यह D है और यह इसका आधा है कि इसके सेंटर के सामने तो यह यह D y 2, यह भी D y 2 मीचे और अभी यह D y 2, S q कितना है? S q अपना L और Q c dash कितना है? यह हो जाएगा 2L अरे बोल दिया है कि 2L दूरुपे इंसान चल ला है यह हो गया 2L अब बताओ A C dash by P Q Is S dash G dash by S dash Q इस नाम है ट्रेंगल के है ना? तो A dash, sorry A C dash by P Q हो गया D by 2 S dash C dash हो जाएगा 3L S dash कि हो गया L स L मर गया A C dash कितना हो गया? 3D by 2 तो यह हो किया 3D by 2 बुलवा यहा यह बड़े ले ट्रेंगल यह चोटा ले ट्रेंगल यह L चोटा ले ट्रेंगल का बेस L अरे एक देखो यह बड़ा ट्रेंगल यह चोटा ट्रेंगल बड़े ट्रेंगल का बेस 3L चोटे का बेस L चोटेगा बायाले की हाइट D घू तो बड़ीगा बायाले की हाइट 3D बायाले की हाइट 1 complex बड़ीऎले घटा फेस L 3L 2 V3D इसते से हेंना आचाओ यह D थार्यंगल का ने बाया ट्रैंगल देखा 3L 2 R 3L 3D by 2 3D बाय तू 20 Under piece बोलो आया, तो यहां पर हम plane mirror की इन कहानियों को करते हैं, समान अब तक लिए lecture में हम लेके आएंगे, कि जब दो plane mirror आपस में inclined हों, तो image कहां बनेगी, कितनी बनेगी, number of images, when two plane mirrors are inclined to each other at some angle, बहुत बढ़ी अटाप के, और थोड़ा सा rotation of plane mirror भी discuss करेंगे, अभी plane mirror पर तीन lecture ब बढ़ी बस्त